हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे और आप अभी इस समय सोने की तैयारी कर रहे होंगे। सर्दियां बहुत ज़्यादा पड़ना शुरू हो चुकी है, ये साल ख़त्म होने वाला है, तो आप लोगों के लिए अभी मैं क्लास लेके आया हूँ। आप लोगों को सिर्फ अपनी रज़ाई में ही रहना है। जो क्लास हम लोग आज करेंगे उसके आंसर्स को मार्क करना है। ये क्वेश्चन जेएसए के एग्जाम जो भी जे अभी हाल ही में JKSSB ने कंडक्ट करवाया है उसके क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, तो डिकोड करेंगे। यही एक सेशन मैं आप लोगों के लिए सब ऑडिटर के टाइम पे भी लेके आया था, जहां पे हम लोगों ने चीज़ों को डिकोड किया था और डिकोड करने के बाद हम लोगों ने आपको करवाई थी नो योर डिस्ट्रिक्ट सीरीज। इस नो योर डिस्ट्रिक्ट सीरीज से इतने क्वेश्चंस एग्जाम में हर शिफ्ट में आप लोगों को देखने के लिए को मिले हैं कि बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों के एंड से भी आया, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स जो मिलता आ रहा है आपका। अभी कॉन्टिन्यूसली उस सीरीज को 19 लेक्चर्स हम खत्म कर चुके हैं, लास्ट लेक्चर आपको कल मिल जाएगा। जब हमारी नो योर डिस्ट्रिक्ट खत्म हो जाएगी सीरीज, इसका एक होगा टेस्ट, 20 क्वेश्चंस का टेस्ट होगा। टेस्ट होगा हमारी ऐप पे, यानी कि TRIPLE S ऐप पे आप लोगों का ये टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। आप लोगों को कंपाइल्ड पीडीएफ मिल जाएगी हमारी ऐप पे, तो आप लोग इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे जाके, और साथ ही साथ इसको 5 स्टार रेटिंग भी देके आना, क्योंकि आप लोगों को प्यार हमें बहुत ज़्यादा मिल रहा है, उसके लिए मुझे मतलब मैं आपको बता नहीं सकता। और जो जेकेपी एसआई की क्लासेस हैं वो हमारी शुरू हो जाएंगी फर्स्ट जैन से। सारी क्लासेस यूट्यूब पे चलेंगी, यूट्यूब के साथ साथ एक सिस्टमेटिक वे में आपको मिल जाएगी हमारी ऐप पे, और ऐप पे ही आपके होंगे टॉपिक टेस्ट, और टॉपिक टेस्ट जब सारा खत्म हो जाएगा तो वहां पे सेक्शनल टेस्ट। इसके साथ जो हमारी चीजें चलती आ रही हैं, जैसे कि आप लोगों को आप पता है कि हम लोग ऑलिव बोर्ड की ऐप पे टेस्ट देते हैं, तो वो भी आपके चलेंगे पूरे सिस्टमेटिक तरीके में। जेकेपीएसआई के नोट्स आपके ऑलिव बोर्ड की ऐप पे अवेलेबल हो जाएंगे सिक्स जैन से, ठीक है। इसके साथ साथ अभी के लिए आज लास्ट डेट है ये, आप लोग चाहें तो ये अवेल कर सकते हैं। आपको जूनियर असिस्टेंट का वीडियो कोर्स भी इस पर मिल जाएगा, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के टेस्ट सीरीज, मॉक टेस्ट सब आपको इसकी ऐप पे मिल जाएंगे, तो आप लोग ये ले सकते हैं। जाके कोड यूज कर लेना एक्स मार्क्स। हार्डली अब सिर्फ एक घंटा रह गया, फिर ये जो ऑफर है ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो चलो आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे, क्या क्या चीजें थी। सबसे पहले आप मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के बता दीजिए। सबको गुड इवनिंग। बहुत सर्दी है आज, आ, काफी दिनों से मैं लाइव नहीं आ पा रहा था क्योंकि मेरी खुद की तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी, काफी सारा काम था, बट अब सब चीजें सॉर्टेड हैं। क्लासेस आपको अब मिलती रहेंगी रेगुलर बेसिस पे। टीम हमारी आ, आ, जो चीजें चल रही हैं वो आपको मिलती रहेंगी। आ, तो चलो अब यहाँ पे हम बात करेंगे आज की क्लास के ऊपर। सीधा पहले क्वेश्चंस पे आते हैं, फिर बातें भी करते चलेंगे और पढ़ते भी चलेंगे, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। ये क्वेश्चन सारे के सारे जेएसए में आए हैं। पहली चीज मैं क्लियर कर दूं, जूनियर स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट का जो पेपर हुआ था कंडक्ट, उसमें क्वेश्चंस आए हैं। बच्चे लिख रहे हैं कि ऐप पे परचेज कब करना। देखो आप लोग कभी भी कर सकते हो।
आपको सब चीजें जो है वो मिल जाएंगी, अवेलेबल हो जाएंगी, एक जनवरी से अपलोड होती रहेंगी डेली बेसिस पे। अब पहला क्वेश्चन क्या है, हाईगम एक वेटलैंड रिजर्व है, ये किस डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है जम्मू कश्मीर की? देखो question know your district series से बन रहे हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जेएसए, जेएसए के बाद आपका बी कीपिंग का एग्जाम हुआ है, बी कीपिंग के एग्जाम में आप लोगों को जो चीजें हैं देखने को मिली हैं। साथ ही साथ आपको एक और चीज क्लियर कर दूं, जो अभी एग्जाम हो रहा है असिस्टेंट कंपाइलर का, वहां पे भी आपको क्वेश्चन सेम देखने को मिल रहा है। तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये है बारामूला में। पहला आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही है, बच्चे बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। अब यहाँ पे एक और चीज हम बात करेंगे। अब आप लोग मेरे को पुलवामा के बारे में कोई ऐसे पॉइंट्स लिख के बताओ जो मैंने आपको नो your district series में पढ़ाया। देखते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं जो चीजें कर सकते हैं। बच्चे लिख रहे हैं TRIPLE S पे वो मजा नहीं आ रहा। देखो TRIPLE S पे कोई वो मजा आप लोगों को मुझे नहीं पता क्यों नहीं आ रहा, बट हमारी क्लासेस सेम उसी तरीके से चल रही हैं जैसे चलती आ रही है। तो चलो पहला पॉइंट आप लोगों को बताना है कि पुलवामा के बारे में बताना है। बिल्कुल सही, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था अक्सा जावेद ने सही आंसर दिया। पुलवामा क्या है? पुलवामा है राउस, rice bowl of Jammu and Kashmir. पहले कौन सा था? पहले था कुलगाम, ठीक है, लेकिन अभी रिसेंटली किसको कहा गया है? तो ये कहा गया है किसको? पुलवामा को। यहां पे एक और चीज बोली है उमर मीर ने, क्या है पुलवामा के रिलेटेड? ये है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर किसका? मिल्क का। बिल्कुल सही आंसर। ऐसे क्या होगा, आप लोगों को रिवाइज हो गई चीजें, तो ये आपको यहां पे चीजें देखने को मिलती रहेंगी, ठीक है। पहला पॉइंट बिल्कुल सही, आप लोगों को ऐसे सारी चीजें रिवाइज होती रहेंगी। सैफरॉन डिस्ट्रिक्ट बिल्कुल सही। एक और जगह है पुलवामा में जो फेमस है सैफरॉन को लेके, उसका नाम बताइए अब जल्दी से बताओ, फिर हम आगे चलेंगे नेक्स्ट पे। आनंद ऑफ कश्मीर, गौरसी जॉन ने लिखा है, बिल्कुल सही, सैफरॉन डिस्ट्रिक्ट है। लेकिन एक और जगह है पुलवामा के अंदर ही जो बहुत ही ज्यादा फेमस है, जल्दी से बताओ। मालिक फैजल ने लिखा है पामपोर, बिल्कुल सही। चलो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा आपका यहाँ पे रिवाइज हो गया। अब शोपियां का मुझे बताओ पहले पुराना नाम क्या था, जल्दी से, जो सबसे पहले आंसर देगा उसका नाम मैं यहाँ पे लूंगा। शोपियां का नाम बताओ जल्दी से, क्या था, जल्दी से बताओ, शोपियां का नाम बताओ। पामपोर बिल्कुल सही है, शोपियां का नाम बताओ, पुराना नाम जल्दी से बताओ क्या है। एजाज यातू लिख रहे हैं कि I am from Haigam, बहुत अच्छी बात है। हाँ तो सबसे पहले किसने लिखा है? एबी ने लिखा है, नालिद ने लिखा है, शीन शीन अवान, बिल्कुल सही आंसर है इसका, बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल सही, बहुत अच्छा आप लोग जा रहे हो। फॉरेस्ट ऑफ स्नो भी कहा जाता है, सही बात है ये भी। आप लोग खुद ही आज सारी चीजें रिवाइज करोगे, मैं किसी किसी को कुछ नहीं करवाऊंगा यहाँ पे, आप लोग खुद ही सारा रिवाइज करोगे। अब मुझे जल्दी से बता दो अनंतनाग को अनंतनाग क्यों कहा जाता है, जल्दी से बताओ, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अनंतनाग को अनंतनाग क्यों कहा जाता है? अनंतनाग का पुराना नाम इस्लामाबाद था, सही लिखा है यहाँ पे, लेकिन अनंतनाग को अनंत अनंतनाग क्यों कहा जाता है, ये जल्दी से बताओ। स्प्रिंग लिखा है हुमायरा फारूक ने, इन शॉर्ट ने लिखा है काउंटलेस स्प्रिंग, शाफात फारूक ने लिखा है, नितिन ने लिखा है लैंड ऑफ स्प्रिंग्स, इसे लैंड ऑफ काउंटलेस स्प्रिंग कहा जाता है। अनंतनाग का मतलब ही ये हुआ। बहुत अच्छी तैयारी आप लोगों की जा रही है। अनंत मीन काउंटलेस और नाग मीन स्प्रिंग। बहुत अच्छा, चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आओ यहां पे, किस साल में सिराजुद्दीन ने जो कहूता विलेज था, जो of village Kahuta was nominated as Raja of Poonch. Basically ये लिखा गया है किस साल में किया गया था अपॉइंट, जल्दी से बताओ किस साल में। अब ये क्वेश्चन थोड़े से आपको देखते हैं कितने हैं। और ये जो पुंछ आप देख रहे हैं, पुंछ डिस्ट्रिक्ट पे 100k प्लस व्यूज, यानी कि एक लाख से ज्यादा एस्पिरेंट्स ने ये वीडियो देखी है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है जम्मू कश्मीर के एक छोटे से चैनल के लिए। तो कि, क्या हुआ इसका आंसर, डेट पे क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं। आंसर है इसका 1596। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का यहाँ पे आ रहा है और बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे आप लोगों ने दिया है। अब बात पुंछ की हो रही है तो ऐसा नहीं है हम पुंछ को छोड़ देंगे। एक क्वेश्चन हम लोगों ने आपको कराया था पुंछ डिस्ट्रिक्ट के ऊपर, आपको बताना है किसने कहा था कि पुंछ फेमस है अपने ग्राफिक्स के लिए, फाइन टी के लिए और हॉर्सेस के लिए। किसने ये चीज कही थी, जल्दी बताओ। यहाँ पे बहुत ही ज्यादा जल्दी से आंसर किया मीनाक्षी ने, बिल्कुल सही आंसर है। चलो अब यहां तक तो पहुंच गया। अब एक हॉर्स ट्रेडर भी था पुंछ का जो राजा बना था, उसका नाम भी बता दो। अब आप लोग ही सारी चीजें करोगे, मैं अब मेरा काम हो चुका है, आप लोग तैयार हो, अब आप लोगों को सब पता है। आप लोग बताओ कौन सा ऐसा हॉर्स ट्रेडर था जिसने जो राजा बना था पुंछ का। अब ये बताओ, जल्दी से बताओ। राजा नर, हुमायरा फारूक। हुमायरा फारूक की तैयारी बहुत ही अच्छी जा रही है, बिल्कुल सही आंसर है। बहुत अच्छा आप लोगों का यहाँ पर रिस्पॉन्स आ रहा है। और आपको एक चीज मैं बता दूं, ये चीजें अभी से पहले जो है हम लोगों में से किसी ने नहीं पढ़ाई थी। हम लोगों ने क्वेश्चंस देखे थे कि डिस्ट्रिक्ट्स में पूछे जा रहे हैं, हम लोगों ने चीजें कवर करवाई। अब बहुत सारे लोग, बहुत सारे चैनल्स ये चीजें कवर करवा रहे हैं, लेकिन हम अपना काम कर चुके हैं। हमें इस चीज की सेटिस्फेक्शन है कि हम लोगों ने जो चीज करवाई थी वो पेपर में दिख रही है। तो ये अपने आप में ही बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है हमारे लिए, ठीक है। हम लोग काम ही इसीलिए करते हैं कि हम लोग जो चीजें पढ़ाए वो आपको पेपर में दिखे और आप लोग उसका आंसर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, golden delicious is a variety of dash fruits which is cultivated in Jammu and Kashmir. Golden delicious, अब यहां पे थोड़ा सा ध्यान देना, क्वेश्चन इजी है बट कंफ्यूजन यहां पे क्रिएट कर सकता है, ठीक है।
बिल्कुल सही आंसर है, इसका आंसर है एप्पल। ज्यादा इसमें आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सीधा, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। As per the Indian Constitution, dash means a body consisting of person registered in the electoral rolls comprised within the area of panchayat at a village level. Options मैं आपको यहां पे दे देता हूं, लोकसभा, ग्राम सभा, राज्यसभा या फिर म्युनिसिपैलिटी। अब यहां पे बताओ, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन समझना, उसके बाद लिखना, हल्का लिखना है। मोहसिन, मोहसिन ऑप्शंस में है ही नहीं, तो यहां पे बताओ क्या है ऑप्शन से। बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पे, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे दे रहे हैं, आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही जा रहा है। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, ग्राम सभा। बिल्कुल सही, आप लोग बहुत अच्छा जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सीधा, जिसपे एक्सप्लेनेशन नहीं है उस पर ज्यादा टाइम वेस्ट हम लोग नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। Special address by Lieutenant Governor to Legislative Assembly is provided under which section of Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019? अब आपको मैं एक चीज बताऊंगा, आज भी याद रखना, जो भी बच्चे जेकेपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, इसको हम कहते हैं डीकोड करना पेपर का पैटर्न। आपके पेपर में एक सेक्शन लिखी है अलग से, Jammu and Kashmir reorganisation act. अब इसमें क्या है, इसमें हम लोग चीजों को करेंगे एक सिंप्लीफाइड वे में। अब करना किस तरीके से हम लोगों ने, मैं आपको बताता हूं। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहले कोशिश करेंगे कि जितने भी क्वेश्चन जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पे बने हैं उनको कवर करने की, किस किस सेक्शन पे जाते हैं, किस किस सेक्शन से क्वेश्चन बनाते हैं, उनको ज्यादा स्ट्रेस देंगे ताकि इन फ्यूचर एग्जाम में वो चीजें हो जाए। तो इसका आंसर है सेक्शन 21, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अभी तक अगर आप लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हो, इस चैनल को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो साथ ही में, ताकि अगर आपको ये सेशन चाहिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। बेसिक क्वेश्चन है, dash place is known in the union territory of Jammu and Kashmir is known as valley of milk. क्या है ये? और साथ ही साथ मुझे बताना है किस डिस्ट्रिक्ट में भी है। अब मैं आपको बताता हूं ये चीजें आप लोगों के लिए एक होमवर्क क्या है। देखो, अभी तक मैंने जो आपको नो योर डिस्ट्रिक्ट सीरीज करवाई है, वहां पे मैंने आपको बहुत सारी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस करवाई हैं। मैंने आपको बहुत सारी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस करवाई हैं। आपको क्या करना है, आपको उन टूरिस्ट डेस्टिनेशन को ना एक बार गूगल पे सर्च करना है और उस गूगल पे जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट लगते हैं आपको उसको उन नोट्स के साथ ऐड ऑन करना है। जैसे मैंने आप लोगों को ये चीज पढ़ाई थी दूध पथरी। अब दूध पथरी आप लोग गेस भी कर सकते हैं, वैली ऑफ मिल्क किस किस डिस्ट्रिक्ट में है आपको ये भी पता है। मैंने ये चीजें आपको बताई हुई हैं, आप लोग इसको कर सकते हो आंसर। बहुत ही सिंपल सी चीज थी यहाँ पे। वैली ऑफ मिल्क किसे कहा जाता है? नोन एज दूध पथरी। ठीक है, गेस भी कर सकते हो, ऑप्शनल अप्रोच से नहीं आंसर पता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा है, ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवाया। राजौरी वीडियो पे 97,000 प्लस व्यूज हैं, मतलब 97,000 एस्पिरेंट देख चुके हैं। लैंड ऑफ किंग किस जगह को कहा जाता है?
ये बताओ। दूध पथरी बडगाम बिल्कुल सही है। अब मुझे पहले ये बताइए आप लोग, लैंड ऑफ किंग्स ये हमने पढ़ा था राजौरी में, सेकंड लेक्चर था। अब राजौरी में लैंड ऑफ किंग्स पर्टिकुलरली क्यों कहा जाता है? क्योंकि लैंड ऑफ किंग्स में हम लोगों ने क्या देखा था। अब चलो मेरे को पहले बताओ, पहले हिंदू रूलर कौन सा था जो राजौरी में जिसने रूल किया, पहले मेरे को आप वो बताओ जल्दी से, देखते हैं फिर कितने बच्चे ये क्वेश्चन पेपर में आए हैं। मैंने नोट्स में आपको हिंदू रूलर्स भी लिखे हैं, जो इस, अ, मुस्लिम रूलर्स थे वो भी लिखे हैं। और राजौरी ही क्यों, राजौरी में आपको बता दूं, राजौरी जो जगह है वहां लैंड ऑफ किंग्स कहा जाता है क्योंकि वहां पे इस्लाम एम्ब्रेस करने के बाद भी जो टाइटल था राजा का वो नहीं छोड़ा गया था जो रूलर थे उनके द्वारा। ठीक है, पृथ्वी पॉल यहां पे लिख रहे हैं, पृथ्वी पॉल सही है। पंचाल नरेश अकॉर्डिंग टू महाभारत जो था कि वहां पे थे राजा का मतलब, अ, राजौरी का मतलब है लैंड ऑफ किंग्स। बहुत सारे क्वेश्चन आपके राजौरी पे बनते हैं और मैं आपको आज भी बता दूं, याद रखना जो बडगाम की आपकी वीडियो है ना, जो नो your district में बडगाम के बारे में मैंने आपको पढ़ाया है, उस पर आपके नेक्स्ट जो भी एग्जाम होगा ना उस पर बहुत क्वेश्चंस बनेंगे। अब या तो वो असिस्टेंट कंपाइलर पे बन गए हैं, मुझे याद मैंने अभी तक देखे नहीं है क्वेश्चंस। बहुत सारे क्वेश्चन इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट पे बनेंगे, बहुत सारा कंटेंट है इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर। लैंड ऑफ किंग्स हम लोगों ने पढ़ लिया है, राजौरी था पुराना नाम, बहुत सारे नाम भी चेंज हुए थे, वो सब चीजें हम लोगों ने डिस्कस कर ली है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं सीधा। Who among is the following is the world renowned British theoretical physicist known for his contribution to the fields of cosmo cosmology? अब ये क्वेश्चन आपका पेपर में आया हुआ है। अब ये क्वेश्चन पेपर में कैसे जम्मू कश्मीर की रेफरेंस पे पहुंचा वो नहीं पता, बट ये पेपर में आया हुआ है। इसका आंसर क्या है आप लोग पहले जल्दी से बता दो। अब ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये थोड़े से ना बच्चों को शौक लगता है कि यार ये इस सेक्शंस में कहाँ से पहुंच गए। फिर वही सारी चीजें क्या होती है, कई बार ना ओलिम्पियाड के मॉक टेस्ट में भी चीजें इसी तरीके से फ्रेम की होती हैं। थोड़े से क्वेश्चन जो होते हैं ना उस करंट से उठा लेते हैं या कहीं से उठा लेते हैं, तो बच्चे कहते हैं यार ये चीजें तो पेपर में नहीं आ सकती, बट ये ही चीजें हैं, आंसर बिल्कुल सही है, स्टीफन हॉकिंग इसका आंसर है। चलो आप क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे चलते हैं। Dreams from my father is a memoir of written by, अब ये बताओ, ड्रीम्स फ्रॉम my father, इसका आंसर बताओ किसका है ये? इसका आंसर बराक ओबामा। अब ये जो बच्चे आंसर कर रहे हैं ना यहाँ पे, वो क्योंकि हम लोगों ने आप लोगों के साथ पीडीएफ शेयर कर दी थी पहले ही, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के एग्जाम्स थे। अब अगर आप लोगों ने क्वेश्चन पहले नहीं देखा फिर आप इसका आंसर करें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप लोगों को यहाँ से जो चीज एक याद रखनी है कि इन क्वेश्चंस पे इन तरीके से क्वेश्चंस बना रहे हैं। अब जैसे एपीजे अब्दुल कलाम की है, कोई भी अगर नॉवल आती है या कोई भी बुक आती है, कोई ऑटोग्राफ ऑटोबायोग्राफी आती है गांधी जी की अगर कोई है, जो पॉपुलर पर्सनैलिटीज हैं उनकी आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। बच्चे पहले आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। Which of the following rivers flows through Jammu and Kashmir, ये क्वेश्चन आपके बनते हैं जियोग्राफी से।
और जो JKPSI का सिलेबस है जिसमें बच्चे कंफ्यूज हो चुके हैं कि उसमें इंडियन ज्योग्राफी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी है, इसमें अब हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। देखो पढ़ना हमें हमें सिर्फ उतना पढ़ना है जिससे हम लोग आंसर करके आ सके पेपर में। ये चीज़ मैं आपको आज भी बता दूं, आप लोगों को घबराना बिल्कुल भी नहीं है। ये लाइन अब पता नहीं मैंने कहाँ से सीखी है, ये बिल्कुल बहुत ईजी क्वेश्चन है, सबको पता है। इनमें से कौन सी रिवर है जो होती है, तवी रिवर है। बेसिक क्वेश्चन है, इसका आंसर सबको पता है। तवी को एक और नाम से जाना जाता है, वो है सूर्यपुत्री तवी। ये जब मैं आपको करवाऊंगा करंट, कल लास्ट डिस्ट्रिक्ट हमारी जम्मू कश्मीर की जम्मू होगी। ये क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक है, मुझे लगता है कि JKSSB ने आज तक शायद सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही पूछे हैं। मिडो ऑफ गोल्ड किसे कहा जाता है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है। हजार से ज्यादा बार ये क्वेश्चन आपको मैंने बताया है और हजार से ज्यादा बार JKSSB ये क्वेश्चन पूछ चुका है। ये किसे कहा जाता है, और ये जो ऑप्शंस भी दिए हैं यहाँ पे इंसान कंफ्यूज हो ही नहीं सकता। सोनमर्ग। अब यहाँ पे मिडो ऑफ गोल्ड हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। मिडो ऑफ एक और बहुत फेमस है, वो भी आप लोग बता ही दो। मिडो ऑफ फ्लावर किसे कहा जाता है ये भी बता ही दो आप लोग जल्दी से। सबसे पहले आपको घबराना नहीं है, वाकई में आपको घबराना नहीं है, सब चीजें हो जाएंगी, यहीं पे हो जाएगी, ठीक है। इसका आंसर है गुलमर्ग। अब गुलमर्ग में आप मेरे को बताओ, एक इवेंट अभी हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया था। अब आओ हाँ, थोड़ा आप लोग क्वेश्चन तो आप लोगों ने देखे हुए हैं, अब आ जाओ थोड़ा हम करते हैं बात। गुलमर्ग में अभी एक इवेंट हुआ था खेलो इंडिया विंटर गेम्स का। मेरे को बताओ इसका विंटर विनर कौन था जल्दी से। अब आओ, अब थोड़ी बात करेंगे अब आपस में। चलो पहले इसका आप बताओ क्या आंसर है, बताओ। गुलमर्ग हो गया, खेलो इंडिया गेम जो हुई है इसका पहले बताओ कि विनर कौन था। बिल्कुल सही, ये ऊपर अभी किसी एक बंदे ने लिखा है, मैं क्वेश्चन अगला पूछने ही लगा था, आप लोग इतने तेज हो गए हो कि क्वेश्चन पूछने से पहले आप उसका आंसर कर रहे हो, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। मैं पूछने लगा था गुलमर्ग की कौन सी ऐसी फायरिंग रेंज है जिसका नाम बदल के विद्या बालन फायरिंग रेंज रख दिया गया था, और ये जिसने नाम लिया है मैं उसका नाम लूंगा, सुहान ने और उमर मीर ने पहले ही ये चीज बोल दी थी। ये बहुत अच्छा लगता है जब करंट अफेयर मैं आपको पढ़ाता हूँ, आप लोग पहले ही आंसर कर देते हो। इनफैक्ट क्वेश्चन पूछने से पहले ही आंसर अगर आप कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। विद्या बालन फायरिंग रेंज नाम रखा है गुलमर्ग में इंडियन आर्मी ने, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट। अब यहां पे आओ वापस से, क्वेश्चन वही है, सिराजुद्दीन जो थे राज पुंछ का राजा किसने अपॉइंट किया था इन्हें? अभी सिराजुद्दीन पे हम लोगों ने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था। यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था? पहला पूछा गया था कब, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है किसने किया था। अब ये बताओ आप लोग, देखो आप क्वेश्चंस यही घूमेंगे, क्वेश्चंस आपका जो नो योर डिस्ट्रिक्ट है वही आएगा। जो जम्मू कश्मीर का आपके लिए इन्होंने लिखा है ना, history, geography, economy, tourist destination, वो कुछ नहीं है, वो नो योर डिस्ट्रिक्ट सीरीज है। आप लोग ये करके चले जाओ, हर एक शिफ्ट में चार से पांच क्वेश्चंस मिनिमम आए हैं, आप लोग इसको करके आओगे। अब यहाँ पे इसको गेस भी अगर आप लोगों को करना है कर सकते हो। पहले हम लोगों ने डिस्कस किया 1596 में किया गया था, तो अब कौन से मुगल एम्परर थे उस समय, जहांगीर का आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। राजौरी के टाइम जो हम लोगों ने चीजें डिस्कस करी थी, हम लोगों ने क्या देखा था, मान लो ये जम्मू कश्मीर का मैप है, जो मुगल्स आते थे वो आते थे इस रूट से, इसमें आपका आ जाता था राजौरी, इसमें आ जाता था आपका पुंछ, ठीक है। जो आपके मुगल्स आते थे, हॉल्टिंग स्टेशन था आपका राजौरी, और जो डोगरा रूलर्स आते थे वो किस रास्ते से आते थे, वो इस रास्ते से आते थे। तो वहां पे क्या आता था, वहां पे आता था आपका रामबन, उधमपुर, इस तरीके से याद रखो आप, ठीक है। तो आंसर आपका यहां पे आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following person may nominate two members to the Legislative Assembly of Jammu and Kashmir to give representation to women? कौन कर सकता है ये चीज? बहुत बेसिक है ये, आप लोगों ने अगर थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ा तो आप इसको कर सकते हैं। एलजी करते हैं इसको पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे जो लिख रहे हैं कि एलजी करते हैं, किस सेक्शन के अंडर करते हैं। आप लोगों को एक और चीज बता दूं, जो अभी आप लोगों का जूनियर असिस्टेंट की क्लासेस चल रही हैं, जूनियर असिस्टेंट में जितने भी लोगों ने टाइपिंग क्वालिफाई कर ली है, टाइपिंग थर्टी फर्स्ट तक चल रही है, लेकिन जो लोग क्वालिफाई कर चुके हैं आपको अभी मैथ की क्लास मिल रही है। कल से आप लोगों को Computer के एमसीक्यूज भी मिलना शुरू हो जाएंगे, वो हर एक पेपर के लिए कॉमन होंगे, जिस भी में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये दो चीजें आपकी चलेंगी कल से। और साथ ही साथ जो हमारी लाइब्रेरी में बच्चे आते हैं, जो जूनियर असिस्टेंट का क्वालिफाई कर चुके हैं, जो, अ, उनको एक हफ्ते का टाइम है। ला-, नेक्स्ट संडे मैं आप लोगों से एक बार मिलूंगा और आपका चेक करेंगे किस तरीके से चल रहा है, क्योंकि वो बच्चे भी ये सेशन देख रहे होते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Gharana is the wetland reserve located in dash district of Jammu and Kashmir. जल्दी से बताओ इसको। अपराइज क्लासेस लिख रहे हैं, how much I have to attempt an assistant compiler. देखो जितने आपको आते हैं ना सिर्फ उतना अटेम्प्ट करके आना, ज्यादा नहीं कम नहीं, नेगेटिव मार्किंग में मत जाना। इसका आंसर है आपका जम्मू। कल सीरीज लेके आऊंगा, कल यहाँ पे मैं ये डिस्कस करूंगा। मैंने पहले के ही नोट्स में बनाए हुए थे, सॉरी अगर ये क्वेश्चन आपको पहले ही पेपर में दिख गया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Halman is a variety of dash fruit grown in the areas of Jammu and Kashmir. किसकी वैरायटी है हलमान?
जल्दी से बताओ इसका आंसर, जल्दी से बताओ। और कल जो हमारे साथ बच्चे आ, हमारे चैनल पे जुड़े हैं, जो लोग जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग कवर कंप्लीट कर चुके हैं, मैं आप लोगों के लिए भी एक सेशन लेके आऊंगा यहाँ पे, ताकि हम लोग डिस्कस कर सकें कि किस तरीके से क्लासेस और आगे चलेगी, आप लोग किस तरीके से आप मेहनत करो, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट होने के बाद दूसरा पेपर आपका शायद जल्दी कंडक्ट होगा। तो आंसर यहाँ पे आ चुका है एप्रिकॉट, बिल्कुल सही है, बहुत अच्छा आप लोग अभी तक परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है। अब यहां पे बात करते हैं नेक्स्ट पे। Who among the following uh, is the chief designer of SpaceX? दुनिया के सबसे अमीर आदमी भी यही है, बताओ। स्पेस एक्स है एलन मस्क का, और करंटली ये रिचेस्ट पर्सन है दुनिया के। इनके बाद दूसरे पे कौन है? दूसरे पे है जेफ बेजोस, ठीक है, जेफ बेजोस है दूसरे सबसे अमीर आदमी। जिन लोगों का हो गया क्वालिफाइड टाइपिंग टेस्ट, कोई बात नहीं, कल हम लोग आएंगे उस पर बात करेंगे। In which year a botanical garden was set up in the memory of India's first prime minister in Jammu and Kashmir? Botanical garden कहां पे है ये भी आप लोग मेरे को बताओ, कब किया गया है ये आप लोग मेरे को बताना। 1969 बिल्कुल सही है, है कहां पे ये बताओ। बोटानिकल गार्डन जो है ये जो आप लोग देख रहे हैं करंट इवेंट्स में मैंने आपको ये पढ़ाया हुआ है, ये नोयो डिस्ट्रिक्ट में ही कहाँ पे है, श्रीनगर। अब देखो ये बोटानिकल गार्डन मैंने आपको श्रीनगर में पढ़ाया हुआ है। आप लोगों को जो मैंने होमवर्क दिया है ना, जितनी भी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस है उनको प्लीज एक बार ना आप लोग गूगल कर लेना, क्योंकि देखो अगर पांच क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, चार क्वेश्चंस एज it is वो आ रहे हैं जो मैंने पढ़ाए हुए हैं। एक क्वेश्चन जो आउट ऑफ द बॉक्स आपको देखने को मिलता है ना, वो इस तरीके का है, आप लोग इसको अपने एंड पे कर सकते हो। अब बात श्रीनगर पे आई है तो हम श्रीनगर को ही थोड़ा सा आगे करेंगे। जो कश्मीर था वो कितने डिविजन्स में डिवाइडेड था पहले, आप लोग बताओ कितनों में डिवाइडेड था कश्मीर, जल्दी से बताओ मेरे को, जल्दी से बताओ कितने में डिवाइडेड था। चार वाला कौन है ये? सुहान भाई गलत है, तीन में था। अब इन तीनों के नाम भी बता दो जल्दी से।
उमर मीर को या तो वो दिमाग पढ़ना आता है या तो वो पहले ही टाइप कर रहे होते हैं, उन्होंने पहले ही आंसर वापस से लिख दिया है इन सब चीजों का। अब यहाँ पे क्वेश्चन सिर्फ मैं ये नहीं पूछूंगा, मेरे को बताओ आज की डेट में कामराज जो जगह पहले थी, जो पहले डिवाइड की थी, आज की डेट में आपको कौन सी ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जो यहाँ पे देखने को मिलेगी? अब ये बताओ, थोड़ा सा मैप आप अपने दिमाग में इमेजिन कर लो। मान लो ये जम्मू कश्मीर है आपका, मान लो ये श्रीनगर है, ये कश्मीर डिवीजन है आपका, मान लो। अब बताओ जो नॉर्थ पार्ट था वो कौन सा था बताओ। <laughs> अक्सा जावेद लिख रहे हैं नाराज कमराज यमराज। नाराज नहीं है ये, ये मराज है, ठीक है। साउथ कश्मीर अनंतनाग, कमराज आज की डेट में अनंतनाग है, जो साउथ कश्मीर आप लोग कह रहे हैं। कमराज है नॉर्थ में, मराज आता है आपका। यहाँ पे बच्चे बहुत ही ज्यादा तेजी से कमेंट कर रहे हैं। चलो नॉर्थ साउथ सब हो रहे हैं, मेरे को बता दो सेंटर में क्या था, कौन सा पार्ट है? यमराज श्रीनगर, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट पे आओ। बड़ा बहुत बस ठीक है, सब लोगों ने मैप बना दिया यहाँ पे, भूल गया कोई बात नहीं, ठीक है। Who is known as Loknayak in India? किसे कहा जाता था लोकनायक? जल्दी बताओ। लोकनायक जेपी नारायण, सही है, जयप्रकाश नारायण। अब यहां पे एक मेरी चीज सुनो, अभी हाल ही में एक अवार्ड दिया गया है, आ, आ, जो अवार्ड दिया गया था आ, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के हेड हैं, उन्हें कौन सा अवार्ड दिया गया था? साइरस पूनावाला को। वो मेरे को उस अवार्ड का नाम बताओ, कुछ किसी हद तक इसी अवार्ड से इसी नाम की तरह मिलता जुलता है, बट मुझे उस अवार्ड का नाम बताओ। आमतौर पे मैं आपसे अवार्ड पूछ के आंसर दूसरा पूछता हूँ, देखते हैं आप कितने बच्चे ऐसे जिनको करंट अफेयर पता है। लोकमान्य तिलक, सुनील नारायण शर्मा, सॉरी सुनील नारायण बोल रहा हूँ यार, मेरे को भी इस समय बच्चों ने कंफ्यूज कर दिया, सुनील नारायण तो वेस्ट इंडीज के प्लेयर है। तो अब यहाँ पे देखो दूसरी चीज क्या है, करंट अफेयर्स भी आपको जनवरी फर्स्ट नहीं, जनवरी फर्स्ट वीक से मिलना शुरू हो जाएंगे। आप वीकली बेसिस पे करेंगे, वीकली बेसिस पे आप लोगों को स्टेट, नेशनल और इंटरनेशनल तीनों मिलेंगे, ठीक है। तो वो आप लोगों को चीजें वहां पे मिल जाएगी, ठीक है। तो आ जाओ क्वेश्चन नंबर 19 पे, जल्दी चलते हैं यार, नाइन आज कुछ ज्यादा ही क्वेश्चंस करने हैं, 40 क्वेश्चंस थे, अभी 18 ही हुए हैं। Dash of Jammu and Kashmir Panchayat Raj Act 1989 deals with the power and functions of Halka Panchayat. जल्दी बताओ इसका आंसर, इसका आंसर बताओ, क्वेश्चन नंबर 19 का बताओ।
क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर बताओ, कौन सा करता है ये? चैप्टर नंबर, चैप्टर 4 नहीं है इसका आंसर, ऑप्शन ही नहीं है। इसका आंसर है चैप्टर नंबर 3, बिल्कुल सही। देखो रात के 10 बजे ये सेशन लेके आने का क्या मकसद है मैं आपको एक ये भी बता देता हूँ। इस समय क्या होता है, इस समय ना सर्दी बहुत है, सब अपने अपने घरों में बैठे हैं, आराम से अपने अपने घर पे सोने की तैयारी कर रहे हैं, दिमाग में हजार चीजें चलती है एग्जाम को लेके, वो सब चीजें। ये सेशन हम लेके आते हैं, एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आए हैं वही आपके साथ डिस्कस करते हैं। आप इसका आंसर करोगे और कुछ होना हो आपको नींद अच्छी आ जाएगी कि हाँ हम लोग पढ़ के सो रहे हैं, कुछ अच्छा रिवाइज करके सो रहे हैं, क्वेश्चंस के आंसर करके सो रहे हैं, हमें आता है। तो यही चीजें करते चलेंगे, आप लोगों का टाइम भी निकलेगा, आप लोगों का रिवीजन भी होगा, और थोड़ा सा ब्रेक खुद को भी दिया करो। सारा सारा दिन पढ़ते हो आप लोग, बहुत मेहनत करते हो, इसी तरीके से करते चलेंगे। Which of the following lakes in the is the world's highest salt water lake? अब इसका नाम बताओ। अब यहां पे होगी सही कंफ्यूजन बच्चों के बीच में। दो नाम तो मैं ही हटा देता हूं, डल लेक और नगीन लेक मैंने हटा दिया। <laughs> ऑल इन वन लिख रहे हैं ले लेक, ठीक है, ये दोनों लेक ही लेक हैं। अब मेरे को बताओ इसमें से कौन सा है, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या है। बिल्कुल सही, इसका आंसर है आपका पेंगोंग लेक। अब जो बच्चे कहते हैं हम लद्दाख की चीजें क्यों करते हैं, इसी वजह से करते हैं, आपको पेपर में देखने को मिलते हैं। Mia Hathu is governor of Rajouri, किसने अपॉइंट किया था? ये क्वेश्चन हम लोगों ने आपको पढ़ाया है नो your district Rajouri में। इसका आंसर बताओ। ये क्वेश्चंस मैंने फ्रेम नहीं किए हैं, ये क्वेश्चन JKSSB ने पूछे हैं, तो ये आपको देखना है, इसका आंसर करना है। इसका आंसर बताओ, किसने अपॉइंट किया था? ये किया गया था महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा, ठीक है। कब तक किया गया था अब ये बता दो आप लोग, कब तक पूछा गया है यहां पे मैंने। राजा रंजीत नहीं है इसका आंसर, गुलाब सिंह ने इनको अपॉइंट किया था। डोगरा रूल जब स्टार्ट हुआ था उस दौरान इन्होंने अपॉइंट किया था इन्हें एज ए गवर्नर। कब तक किया गया था अब ये बता दो आप लोग जल्दी से। 1846 टू 1856, ये याद रखना, ठीक है। 10 साल का टाइम था, ये याद रखना, आप पेपर में देख लेना क्वेश्चन क्या पूछा गया है। Which chapter of Jammu and Kashmir Panchayati Raj Act deals with the constitution of Block Development Council? कौन सा एक्ट डील करता है, कौन सा चैप्टर डील करता है? चैप्टर नंबर सिक्स। ये चैप्टर याद करते रहना, ये रट्टा ही लगाना होता है, मेरे से तो ये बचता नहीं था। आप लोग प्लीज इसको किसी तरीके से एक अपने टेबल पे लिख लो या कहीं पे भी रख लो, जो चीजें आपको दिखती रहे। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, Which of the following was the capital of Kashmir during the Shankar Varman regime? क्या कैपिटल थी शंकर वर्मन रिजीम के दौरान, क्या थी कैपिटल बताओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड का आंसर, और ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, बिल्कुल सही। आप लोग अभी जा रहे हो, बहुत अच्छा जा रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ पे आते हैं। Which of the following personality is a professional boxer and also won a gold medal in the 1960 Rome Olympics? अब ये देखो थोड़ा सा क्वेश्चन क्या पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है आप लोगों से बॉक्सर के रिलेटेड जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था 1960 के रोम ओलंपिक्स में। पेपर में ओलंपिक्स न्यूज में था, मैंने आप लोगों को ओलंपिक्स के बारे में पढ़ाया था, मैंने आपको कहा था जो फर्स्ट इंडिया के रिलेटेड है वो पढ़ लो, ये चीजें नहीं पढ़ाई थी, बट JKSSB इस चीजों से पढ़ रहा, पूछ रहा है तो इन चीजों से हम लोग सीखते हैं, डिकोड करते हैं चीजों को कि JKSSB कहाँ तक जा रहा है, तो इनको करेंगे। अब गेस करना हो अगर किसी को पेपर में, आप लोग गेस कर सकते हो, इसका आंसर है मोहम्मद अली। अगर मैं भी गेस करता मैं मोहम्मद अली ही करता, क्योंकि जो यहाँ पे नाम है टाइगर वुड्स, ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है अब आप लोग पहले मेरे को बताओ। जैशीसान ने पहले लिख दिया कि ये गोल्फ प्लेयर है। माइकल जॉर्डन कौन से प्लेयर स्पोर्ट्स से रिलेटेड है अब आप लोग ये भी मेरे को बताओ। मैजिक जॉनसन तो मुझे आइडिया नहीं, माइकल जॉर्डन बताओ, जॉर्डन बास्केटबॉल प्लेयर है, तो गेस करना होगा तो स्मार्ट गेस कर सकते हो। बॉक्सर पूछा गया, मोहम्मद अली इसका सही आंसर है, ठीक है। मैजिक जॉनसन बेसबॉल जो यहाँ पे लिख रहे हैं, तो चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब यहां पे आ जाओ। अब सन सर अर्नेस्ट हेनरी किसके लिए फेमस है, किस चीज के लिए फेमस है ये, अब ये आप मेरे को बताओ। ये क्वेश्चन आपको जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री में वो, वो उन्होंने पूछा है, तो इसका आंसर बताओ। इसका आंसर है एंटार्क्टिक एक्सप्लोरेशन।
देखो 20 से 30 क्वेश्चन, अब किसी पेपर में 20 नंबर की है, किसी पेपर में 30 की है, किसी में 15 नंबर की थी। एक चीज याद रखना, जरूरी नहीं है कि आप सारे के सारे आंसर मार्क करोगे, लेकिन एक दो क्वेश्चन डिफिकल्ट या आउट ऑफ द बॉक्स आने का मतलब ये नहीं कि आप लोग बाकी आंसर नहीं करके आ सकते। तो इसीलिए थोड़ा सा ध्यान से आराम से पेपर अटेम्प्ट करना। The Chief Minister of Union Territory of Jammu and Kashmir should communicate all decisions of the Council of Ministers relating to the administration of the affairs of the Union Territory and proposal for legislation to. अब ये आप लोग गेस कर सकते हैं, बेसिक सा क्वेश्चन है। जम्मू कश्मीर का जो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है चीजें, किसके साथ ये डिस्कस कर सकते हैं, जैसे ही आपकी दिल्ली में है। दिल्ली में आपको पता है आम आदमी पार्टी की सरकार है, वहां पे भी और एलजी के बीच में भी काफी सारे मतभेद चलते हैं। जम्मू कश्मीर में भी जब भी कभी कोई सरकार बनेगी, क्या पता हमारी TRIPLE S की सरकार अगर इन फ्यूचर आई तो हमारे भी मतभेद चलते रहेंगे। तो ये चीज याद रखना, गेस करने में आसानी रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following rivers originates from Harmukh Mount and the true head waters emerge near Zojila and Amarnath peaks? कौन सी ऐसी जो रिवर है जो ओरिजिनेट होती है? अब ये चीज आप मेरे को बताओ, बताओ इसका आंसर। अब यहां पे मेरे को एक चीज बताना, मैंने ये चीज आपको पढ़ाई है, अगर आप लोगों ने हमारी नो योर डिस्ट्रिक्ट सीरीज पढ़ी है, अमरनाथ के बारे में मैंने आपको बताया किस डिस्ट्रिक्ट में आता है ये, अमरनाथ किस डिस्ट्रिक्ट में है, एक शॉर्टकट, शॉर्ट रास्ता जो है, इजी वे, इजी अप्रोच जो मैंने आपको बताई है, वो कहां से बताई थी? वो बताई थी गांदरबल से। ठीक है, अब वहां पे हम लोगों ने एक चीज क्या पढ़ी थी, गांदरबल में काफी फेमस है, काफी सारे आपको क्या देखने को मिलते हैं, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स देखने को मिलते हैं। तो वहां पे क्या है, वहां पे जगह है नाला सिंध, जो काफी प्रोजेक्ट्स हैं। इसको अगर गेस भी करना है, नहीं पता इस चीज का आंसर, आप लोग तब भी करके आ सकते हैं अगर आप लोगों ने वो सीरीज पढ़ी है ध्यान से तो। ठीक है, नाला सिंध इसका आंसर है। In which year Samba region came under the supremacy of Jammu during the period of Hari Dev? अब ऑप्शंस मैं आपको यहां लिख देता हूं, 1816, 1876, 1929। अब ये बताओ जल्दी से, इसका आंसर क्या है? इसका आंसर क्या है जल्दी से बताओ। इसका आंसर है 1816, बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पे। ठीक है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following wildlife sanctuaries is located in Kathua district of Jammu and Kashmir? And Rahul Atri. <laughs> अच्छा, ये ये इन्होंने हमारी पीडीएफ बनाई थी, इन्होंने अपना नाम शायद से यहाँ पे भी लिख दिया था, जम्मू एंड कश्मीर लिखना था, इन्होंने कंपाइल पीडीएफ बनाई थी तो इनका नाम यहाँ पे आ गया, इसके लिए माफी। जल्दी से बताओ कौन सी है, कौन सी है यहाँ पे, मैंने ये पेपर में आपको करवाया है, इसका आंसर बताओ।
बिल्कुल सही, इसका आंसर है जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये या तो इन्होंने जानबूझ के अपना नाम लिखा था कि लेक्चर में सब बच्चे इनका नाम याद रखें, बट इन्होंने बहुत हेल्प करी थी, इन्होंने सारी कंपाइल करके बना दी थी पीडीएफ जो आप लोगों के पास पहुंची है, वो इन्होंने पीडीएफ कंपाइल करी थी। How is saffron a cash crop locally called in Kashmir language? अब किस नाम से जो सैफरॉन है वो फेमस है कश्मीर में, ये बताओ जल्दी से। ये तो आप लोग कर ही लेंगे आंसर। जम्मू के जो बच्चे आ रहे हैं उन्हें वो मेरी तरह मेरे भाई बेचारे गलत करेंगे, मुझे उसका भी पता है। कश्मीर के सब बच्चों के आंसर सही आएंगे। धीरज भाई ने गलत आंसर किया है इसका, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो बेटर ये है कि अगर आपके पेपर में कोई कश्मीर का बच्चा होगा तो थोड़ा सा इशारा करके उससे पूछ लेना, आंसर आप लोग सही कर लेंगे। Which of the following hydroelectric hydroelectric power project were constructed on the river Tawi tributary of Chenab? कौन सा है यहाँ पे, जल्दी से बताओ इसका आंसर। इसका तो आंसर कर ही सकते हो, रिवर तवी पे कौन सा है? यह है Chenani hydro electric power hydro electric project. सही, बिल्कुल सही। ऑप्शन ए नहीं है इसका, किसने लिखा है ये गलत है, ए नहीं है इन शॉर्ट इसका आंसर। नेक्स्ट पे आओ वापस से J and K reorganisation act पे क्वेश्चन पूछा गया है विदाउट। अब यहाँ पे क्या है, sub section three of section fourteen of Jammu and Kashmir reorganisation act, the number of seats in the Legislative Assembly of Jammu uh, Union Territory of Jammu and Kashmir shall be increased from 107 to dash. अब ये बताओ कितनी, 107 से कितनी, 107 से 114। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है, बिल्कुल सही। Dash fort on the left bank of river Tawi was originally constructed by Raja Bahulochan over 3000 years ago. कल के लेक्चर में ये लाइन पहली है, तो ये नोट्स मैंने बहुत पहले के बना दिए थे, अपलोड लेक्चर रिकॉर्ड कल करूंगा। पहले इसका आंसर बता दो कौन सा फोर्ट है ये, ऑप्शंस के बिना आंसर करो। पहले कश्मीर के बच्चों को प्रॉब्लम थी, अब कश्मीर के बच्चे आंसर करो, जम्मू के बच्चों को आंसर पता है। बाहू फोर्ट बिल्कुल सही आंसर है। किसने बनाया बाहू फोर्ट? राजा बाहुलोचन ने बनाया, ठीक है, ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आओ, तीन हजार साल पुराना वो फोर्ट है। मेरे को बताओ वहां पे एक टेम्पल है, ये कश्मीर डिवीजन के बच्चों के लिए क्वेश्चन है, जम्मू डिवीजन के बच्चे कमेंट बॉक्स में नहीं लिखेंगे। उस फोर्ट में एक टेम्पल है जो जम्मू कश्मीर का सेकंड मोस्ट फेमस टेम्पल है, उसका नाम बताओ। मैं बोल रहा हूं जम्मू के बच्चे आंसर नहीं करो, बट वो तब भी कर रहे हैं। तो बाहू फोर्ट में जो बावे टेम्पल है वो दूसरा सबसे फेमस टेम्पल है जम्मू कश्मीर का। सेकंड मोस्ट लिखा है, मेरे को बताओ टॉप मोस्ट कौन सा है जो सारी दुनिया में फेमस है? सेकंड मोस्ट लिखा है मैंने ये, टॉप मोस्ट बताओ कौन सा है? ओए रघुनाथ मंदिर नहीं है अवेश भट्ट।
अभी यहाँ पे देखने कितने बच्चे इसका आंसर करेंगे। मैं लिख रहा हूँ सबसे फेमस कौन सा टेम्पल है जम्मू कश्मीर का। सेकंड फेमस तो आ गया, यहाँ पे आया आंसर पहला, नालिद ने इसका आंसर लिखा है, तो वो है वैष्णो देवी टेम्पल। अब आपको एक और चीज बताता हूँ, वैष्णो देवी टेम्पल एकमात्र ऐसा श्राइन जो टेम्पल है जिसकी खुद की स्पेशल फोर्स है जो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए बनाई गई है। ये करंट अफेयर्स में याद रखना, पहला ऐसा श्राइन है, ये न्यूज में था। नेक्स्ट पे आ जाओ। Who is the first African American president in the history of United States? ये क्वेश्चन भी आप लोग गेस कर सकते हो, ये ज्यादा पुराना नहीं है। ऑप्शंस पे भी जाओगे तो आप इसका आंसर कर सकते हो। और ये जब आया था न्यूज में तब भी बच्चों ने इसका आंसर किया था। त्रिकुटा हिल्स पे है, बिल्कुल सही, बहुत अच्छा। अब इस पे बताओ, ये है बराक ओबामा, ठीक है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट पे आ जाओ, who was the builder of Martand यानी कि sun temple and founder of Kashmir valley canal irrigation system, कौन थे? गेस भी कर सकते हो, ये क्वेश्चन बेसिक है, मान के चलो, ये मैं मान के चलता हूं कि आप लोग इसका आंसर कर सकते थे अगर आपके पेपर में ये क्वेश्चन आया तो। बिल्कुल सही, आप लोग यहाँ पे जा रहे हो। वीडियो को पहले लाइक कर देना, अभी 700 से करीब करीब बच्चे ये देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तभी जाएंगे हम लोग जब इसके लाइक 500 से ज्यादा हो जाएंगे इसी सेशन के दौरान। तो इसका आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी। लास्ट पांच क्वेश्चन, इसका पूरा पीडीएफ आपको हमारी ऐप पे मिल जाएगा। TRIPLE S ऐप जो है उस पर ये आपको पीडीएफ अवेलेबल होगा फ्री में। आप लोगों को वो जो स्टार्टिंग में मिल जाता है ना स्टडी मटेरियल, उसमें आपको ये सब मिल जाएगा, ठीक है। ये पीडीएफ आपको डायरेक्ट वहां पे अवेलेबल हो जाएगा। तो आ जाओ नीचे, बालटाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, इज ऑल्सो नोन एज, ये पूछा गया। अब मेरे को बता देना किस जगह पे भी है, बालटाल के बारे में पूछा गया है, जल्दी से बताना। अब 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 थोड़ा स्पीड पकड़ेंगे हम इसको। क्या है इसका आंसर बालटाल का? इसका आंसर है थजवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। कहाँ पे है ये भी बता दो जल्दी से, जल्दी बताओ जल्दी। सोनमर्ग, गांदरबल, सोनमर्ग, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। याद रखना, एक क्वेश्चन ये आया ना अगली शिफ्ट में पक्का ये पूछेगा कि कहाँ पे है। JKSSB यहीं पे घूमती है, इसी तरीके से घूम रही है। हम लोगों ने डिकोड कर दिया है, आप लोगों को बता दिया, पेपर में एक दो नंबर और बढ़ा लेना। Which part of the constitution of India is entitled as municipalities? देखो पंचायत, जो आपका पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का पेपर हुआ था ना, उसमें <laughs> बस हो गई थी हम लोगों की भी पढ़ा पढ़ा के, आप लोगों को भी समझा समझा के। अगर आपसे पूछा गया आप म्यूनसिपैलिटीज का क्या है तो ये भी आप लोग आंसर कर सकते हो। नाइन ए इसका आंसर है, ठीक है। कंफ्यूजन यहाँ पे होनी नहीं चाहिए, आसानी से इसका आंसर आप लोग कर सकते हो। अब देखो, धानीदार फोर्ट राजौरी का जो है वो कब कंप्लीट हुआ है, ये क्वेश्चन आपसे JKSSB ने पूछा है। 1848, सौ पचवंजा, eighteen fifty eight, eighteen fifty. Options भी JKSSB ने ऐसे फ्रेम किए हैं कि बच्चा गेस करे तो करे क्या। अब बताओ इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है 1855। यही चीज मैंने आपको बताया, ये चीजें मैंने आपको टूरिस्ट डेस्टिनेशन राजौरी में कवर करवाई हैं। आपको हर एक डिस्ट्रिक्ट की जितनी भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन बताई है उनको एक बार गूगल सर्च करना है। खासतौर पे जितने भी फोर्ट है वो किसने बिल्ड करे हैं, किसने रीबिल्ड करे हैं, किसने उसको डिमोलिश करा था, ये सब आप लोगों को पता होना चाहिए। JKSSB पूछता है। एक डोडा फोर्ट भी है, डोडा में फोर्ट था, वो कब डिमोलिश हुआ था जल्दी से बताओ, और किसने किया था, जल्दी से इसका आंसर बताओ, फिर आगे चलेंगे। अब दो क्वेश्चन रह गए हैं, इसका आंसर बताओ। 1855 सही हो गया है। मियाँ हित्तू बिल्ट सही है। जो कहने क्लियर नहीं दिख रहा वो क्वालिटी बढ़ा दो, वीडियो क्वालिटी थोड़ी सी। किसने किया था? 1952 में जो गवर्नमेंट थी उसने इसको डिमोलिश किया था। आज की डेट में वहां पे आपको क्या दिखेगा? वहां पे आपको गवर्नमेंट स्कूल दिखेगा बॉयज का, बॉयज स्कूल है वहां पे, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, लास्ट के दो question. Jack Ma is the co founder of Chinese company Hiuen Tsang के छोटे भाई जैक मा किसके फाउंडर थे? अमेज़न के है नहीं, मैंने अभी बता दिया है। स्पेस एक्स के है नहीं, क्योंकि इनका एलन मस्क अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। अमेज़न का जेफ बेजोस हम लोगों ने अभी डिस्कस किया। विप्रो के ये हो नहीं सकते क्योंकि वो यहाँ पे आप लोगों को बचता है अलीबाबा ग्रुप। सही आंसर। आ जाओ नेक्स्ट पे, आज का last question, which of the following highways connects Jammu with Kashmir? ये क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किया है श्रीनगर की वीडियो में और अभी तक तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन में ये क्वेश्चन आपका बनेगा ही बनेगा। कौन सा हाईवे कनेक्ट करता है कनेक्ट, तो ये है एन एच फोर्टी फोर। बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पे आप लोगों का। तो ये था आज का आपका सेशन। अगर आप लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हो, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो। अगर आप लोग पहले से देख रहे हो तो आप लोग इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लो, क्योंकि देखो बहुत सारे लोग हमारे बारे में बहुत तरीकों से बातें करते हैं, लेकिन सच्चाई हमें भी पता है, सच्चाई आपको भी पता है। हमारा टारगेट सिर्फ एक ही है, हमें चाहिए सिलेक्शंस, वो आपकी हो। हमारे एंड से अगर हम एक परसेंट भी हेल्प कर सकें हमारे लिए वो बहुत है। हमें किसी के सामने कोई भी चीज़ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम लोग जो चीज़ें कर रहे हैं वो तीन साल से आप लोगों के सामने है। और जो अब हम लोग चीज़ें करने जा रहे हैं वो हम एक बार रेस करने वाले हैं अपनी ही तैयारी का जो हम लोग करते आ रहे हैं। तो उसके लिए आप लोग प्यार अपना जिस तरीके से देते आ रहे हो, आप लोग उस तरीके से ही हमें देते रहे। मेहनत हम जितनी करते आ रहे हैं हम उससे और ज़्यादा मेहनत करेंगे। तो ये चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर लो ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। जिन बच्चों के आज 35 प्लस करेक्ट है वो बहुत अच्छा इसमें परफॉर्म कर रहे हैं। तो जल्दी ही मैं आप लोगों के लिए कल नया लेके आऊँगा लेक्चर।
तो उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। कल मैं जम्मू की सीरीज जो हमारी चल रही है नो योर डिस्ट्रिक्ट, कल हम जम्मू करेंगे और इसको ख़त्म करेंगे। फिर नो योर डिस्ट्रिक्ट का टेस्ट होगा हमारी ऐप पे, वो हर कोई बच्चा दे सकता है, ऐप को डाउनलोड कर लेना। उसके बाद जो JKPSI की क्लासेस हैं वो आपकी शुरू हो जाएंगी। यूट्यूब पे भी क्लासेस चलेंगी और जिन बच्चों को प्रॉब्लम आती है यूट्यूब पे ढूंढने में, उनको एक सिस्टमैटिक वे में ऐप पे भी मिल जाएगी, ठीक है। और साथ ही साथ जो ओलिव बोर्ड के नोट्स होते हैं या मॉक टेस्ट होते हैं, जो सेक्शनल टेस्ट होते हैं, वो आपको मिल जाएगा। देखो नवंबर में हम लोगों ने एक गिफ्ट दिया था आप लोगों को TRIPLE S लाइब्रेरी का। दिसंबर में हम लोगों ने अपने कंपिटिटर्स को एक गिफ्ट दिया था TRIPLE S ऐप का। अब जनवरी में TRIPLE S को हो जाएंगे 3 साल, जनवरी 9 को 3 साल हो जाएंगे TRIPLE S को। तो एक और गिफ्ट मैं आप लोगों के लिए जल्दी से लेके आऊंगा, मैं आपको बताऊंगा। तो उसके बाद भी बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होगी, लेकिन कोई मसला नहीं, हम लोग जिस तरीके से काम कर रहे हैं वो आप लोगों के सामने है। तो चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं। बाकी आप लोगों का प्यार हमें इतना मिलता है कि उसके लिए मैं जितना शुक्रिया अदा करूं वो कम है। मेहनत करते जाओ, आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी है अगर आप 30 प्लस स्कोर भी इसमें कर रहे हो, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस पेपर में आए हैं जो भी हाल ही 5 से 6 दिन पहले कंडक्ट करवाए गए हैं JKSSB के द्वारा। अगर आप इसको आंसर कर रहे हो तो आपके अपने पेपर में भी आप इसको आंसर करके आओगे। और आज के लिए सिर्फ इतना ही रखेंगे इस सेशन को। मेरा भी बर्थडे शीतल भरद्वाज 9 जैन को ही होता है, आपका भी 9 जैन को होता है। मेरा भी बर्थडे 9 जैन को होता है, TRIPLE S का भी 9 जैन को होता है, आपका भी 9 जैन को होता है। तो सबको हैप्पी बर्थडे। तो नो योर डिस्ट्रिक्ट की कंपाइल पीडीएफ लास्ट लेक्चर के बाद आप लोगों को मिल जाएगी हमारे ऐप पे, जिसमें सारी की सारी डिस्ट्रिक्ट 20 की 20 डिस्ट्रिक्ट कवर होंगी। तो ठीक है, bye bye, take care, all the best. अब सो जाओ, सर मत जाओ, सर को सोने दो भाई प्लीज, अब सोने दो। जिसका भी 25 जैन फर्स्ट जैन सबको हैप्पी बर्थडे, अभी अभी से सबको हैप्पी बर्थडे एडवांस में। ये सेशन इसीलिए रात को लेके आता हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा सा जो है एक कॉन्फिडेंस बूस्ट हो कि हाँ हम लोग कर लेंगे। तो bye bye, take care, all the best. मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। आज नहीं है, 9 जैन को है, उस दिन विश, विश करना। गिफ्ट के लिए आप लोग हमारी लाइब्रेरी में आ सकते हैं, आप लोगों का मोस्ट वेलकम. आप लोग गिफ्ट छोड़ के जा सकते हैं, मैं शाम को वहां से कलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। तो चलो मजाक के अलावा bye bye, good night, take care, have a nice day.